नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विश्वविद्यालय परीक्षाओं को लेकर जो बड़ी अपडेट आ रही है उसके बारे में। चाहे आप बीए के विद्यार्थी हो, बीएससी के विद्यार्थी हो, बीकॉम के विद्यार्थी हो या Ma MSc mcom किसी भी स्ट्रीम से बिलोंग क्या क्यों ना करते हो, आप सभी का दोस्तों जो परीक्षा कार्यक्रम है वो जारी कर दिया गया है। पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज़। ये आप देख सकते हैं चार लाख अस्सी हज़ार रेगुलर और प्राइवेट परीक्षार्थियों ने भरा परीक्षा फार्म। एक मई से होगी विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षाएं। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ रुहेलखंड विश्वविद्यालय, महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली की। दोस्तों यह आप देख सकते हैं रुहेलखंड विश्वविद्यालय की मुख्य परीक्षाएं एक मई से शुरू होगी। विश्वविद्यालय ने स्नातक और परास्नातक यानी कि यूजी और पीजी की मुख्य परीक्षाओं का टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया है। मुख्य परीक्षा में करीब चार लाख अस्सी हज़ार परीक्षार्थी शामिल होंगे। हालांकि अभी विश्वविद्यालय प्रशासन परीक्षा फार्म भरने की आखिरी तारीख बढ़ाने पर भी विचार कर रहा है, क्योंकि अभी भी कॉलेजों की ओर से प्राइवेट परीक्षा फार्म भरने की आखिरी तारीख बढ़ाने की मांग की जा रही है। रुहेलखंड विश्वविद्यालय की स्नातक जो परीक्षाएं हैं वो एक मई से शुरू होगी और 18 जून तक चलेगी। यानी जितनी भी दोस्तों आपके यूजी के एग्जाम्स है वो एक मई से प्रारंभ होकर के आपके 18 जून तक है दोस्तों वो चलने वाले हैं। उसके बाद में यदि हम बात करें परास्नातक पाठ्यक्रमों की परीक्षाओं की तो वो 8 मई से प्रारंभ होकर के 2 जून तक चलेगी। परीक्षा है दोस्तों वो तीन पालियों में आयोजित की जाएगी। जो पहली पाली है वो सात बजे से लेकर के सुबह दस बजे तक, दूसरी पाली ग्यारह बजे से लेकर के दो बजे तक और तीसरी पाली है वो तीन बजे से लेकर के छः बजे तक रहने वाली है। और जो परास्नातक की परीक्षाएं हैं वो उन्नीस दिनों तक की होगी, जबकि जो स्नातक की पाठ्यक्रम की परीक्षाएं हैं वो चालीस दिनों तक चलेगी। विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि यह परीक्षा कार्यक्रम संभावित है और यदि ज़रूरत पड़ी तो इसमें भी बदलाव किया जा सकता है, क्योंकि दोस्तों आप देख रहे हैं कोरोना के वर्तमान में केसेज है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। कल ही दोस्तों नाइन्टी टू थाउजेंड प्लस केसेज है वो पूरे भारत में पिछले चौबीस घंटे में है वो रिकॉर्ड हुए हैं। और आईआईटी कानपुर की रिसर्च भी यही कहती है कि मिड अप्रैल तक है वो कोरोना की जो दूसरी लहर है वो अपने चरम पर होगी। तो उससे देखते हुए दोस्तों परीक्षा कार्यक्रमों में भी बदलाव करना पड़ सकता है। इसी को लेकर के विश्वविद्यालय ने कहा है कि हमने टेंटेटिव परीक्षा कार्यक्रम जारी किया है, इसमें भी यदि हमें लगता है कि कोई बदलाव किया जाए विद्यार्थी हित में तो इसमें भी बदलाव किया जाएगा। यह आप देख सकते हैं। दरअसल परीक्षा फार्म भरने की आखिरी तारीख इकतीस मार्च थी। इकतीस मार्च तक चार लाख अस्सी हज़ार परीक्षार्थियों ने ऑनलाइन परीक्षा फार्म भरा है।
अभी तक विश्वविद्यालय ने परीक्षा फार्म भरने की आखिरी तारीख नहीं बढ़ाई है, पर संभावना है कि एक दो दिनों में डेट बढ़ाने की अधिसूचना भी जारी हो जाए। यानी जो भी विद्यार्थी दोस्तों परीक्षा फार्म भरने से वंचित रह गए हैं वो इस बार ज़रूर ध्यान रखें कि जैसे ही विश्वविद्यालय है, प्रशासन है, वो परीक्षा फार्म भरने की तिथि बढ़ाएं, आप जल्द से जल्द अपना आवेदन कर दें और पढ़ाई जारी रखें, क्योंकि दोस्तों कोरोना का कुछ नहीं कहा जा सकता कि कितना केसेज बढ़ाता है, कितने केसेज कम होते हैं, तो ये सब उस परिस्थितियों पर ही डिपेंड करेगा। हालांकि आपकी इस पर क्या राय है कि क्या परीक्षाओं का आयोजन इस समय होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या फिर ऑनलाइन ओपन बुक एग्जामिनेशन जिस प्रकार कई राज्य है वो विद्यार्थी हितों को देखते हुए कर रहे हैं, क्या उत्तर प्रदेश में भी वही मॉडल है वो अपनाया जाना चाहिए? आप अपनी राय ज़रूर रखें। अन्य राज्य चाहे वो राजस्थान हो, गुजरात हो, हरियाणा हो, उनसे भी हम यही मांग करते हैं कि वो भी ऑनलाइन ओपन बुक एग्जामिनेशन के बारे में सोचें और विद्यार्थियों को जिससे कि सुविधा हो सके। और यदि आप पूरी तरीके से ऑनलाइन मोड पर एग्ज़ाम नहीं करा सकते तो कम से कम हाइब्रिड मोड मोड पर एग्ज़ाम ज़रूर करवाएं, जिसमें कि जो विद्यार्थी ऑनलाइन एग्ज़ाम देने में समर्थ है कम से कम उनकी भीड़ तो कम हो, उन्हें तो ज़्यादा संक्रमण का है वो सामना ना करना पड़े। और जो विद्यार्थी जिनकी परीक्षा केंद्र से दूरी कम है अथवा वो ऑफलाइन एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो वो ऑफलाइन एग्ज़ाम भी दे सके, ऐसा ज़रूर विचार करना चाहिए विश्वविद्यालयों को। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर बताइए। विश्वविद्यालयों से जुड़ी हुई किसी भी प्रकार की जानकारी, किसी भी प्रकार की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को। मैं हूं ऋतिक बोथरा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर करें।